आज जुलाई 26 को kargil vijay diwas है। इसी दिन 1999 में इंडिया ने टाइगर हिल को अक्वायर करके kargil war में अपनी विजय हासिल की थी। अब यहाँ डोमेस्टिक लेवल पर सेलिब्रेशंस भी हो रही हैं और पीएम मोदी जी ने श्रद्धांजलि भी दी है मार्टियर्स को, साथ-साथ एक शिंकुनला टनल भी इनॉग्रेट किया है, उसका पहला ब्लास्ट किया है। लेकिन इसी के साथ-साथ यूएस में भी कुछ हैपनिंग्स हो रही है जो कि इंडिया के लिए बहुत जरूरी है। इनके एक सेनेटर है, इन्होंने कांग्रेस में Indo US defence cooperation pact को इंट्रोड्यूस किया है। अब आखिर इससे किसको इंपैक्ट पड़ रहा है? इससे China को सबसे ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा और इनका जो चट्टा बट्टा है पाकिस्तान, उस पर भी बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा। लेकिन कैसे? वो है ऐसे, क्योंकि यहाँ इस बिल में भारत को बात की जा रही है कि भारत को मेजर नॉन नेटो एली का स्टेटस दे देंगे। पहले भी यूएस ने बात की है कि भारत को मेजर नॉन नेटो एली का स्टेटस दें, एस जयशंकर ने साफ-साफ मना कर दिया था कि नहीं चाहिए। लेकिन अब बिना इस स्टेटस के ये कहा जा रहा है कि इंडिया को मदद मिलेगी यूएस की तरफ से, कैसे? टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में। ये पर्पल की जो कंट्रीज आप देख रहे हो ये नेटो मेंबर्स हैं, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के, जिनको यूएस लीड करता है डिफेंस में। लेकिन इसके साथ साथ ऐसे बहुत सारे मेंबर्स हैं जो यूएस के पार्टनर्स हैं, नेटो के पार्टनर्स की तरह काम करते हैं, जैसे जापान हुआ, साउथ कोरिया हुआ, इसराइल हुआ, यहाँ तक कि पाकिस्तान भी हुआ। और ये यूएस के पक्के एलीज माने जाते हैं। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि इस बिल का ऑब्जेक्टिव है इंडिया को भी इन्हीं के लेवल की टेक्नोलॉजी ट्रांसफर प्रोवाइड की जाए, और साथ-साथ अगर पाकिस्तान इंडिया पर कोई ऑफेंसिव अटैक करता है तो इन दैट केस कांग्रेस में रिपोर्ट जाएगी पाकिस्तान के लिए, और फिर पाकिस्तान को जितनी भी सिक्योरिटी असिस्टेंस है यूएस की तरफ से वो मिलना बंद हो जाएगी। साथ-साथ और भी इसके बहुत सारे प्रोविजंस हैं, जैसे काटसा सैंक्शंस के मामले में रिलैक्सेशन प्रोवाइड करना। अगर भारत रशिया से कुछ खरीदता है जैसे एस फोर हंड्रेड, तो इन दैट केस भारत को अपने आप इस बिल से एग्जेम्पशन मिल जाएगा। वैसे तो ये बिल अभी शायद पास नहीं हो सकता क्योंकि अभी वहां पे इलेक्शंस चल रहे हैं, बस इंट्रोड्यूस हुआ है, लेकिन डेफिनेटली अगर कुछ महीने बाद भी ये पास होता है तो भारत के लिए ये एक बहुत ही बड़ा डेवलपमेंट होगा, स्पेशली 2020 के गलवान क्लैशेस को देखते हुए, जब ईस्टर्न लद्दाख में भारत और China काफी महीनों तक आमने सामने थे, क्योंकि इस टाइम पीरियड पर भी यूएस ने हम, हमारी मदद की थी, जिसको हम आगे देखेंगे। लेकिन उसके साथ साथ यहाँ ये China के लिए और पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़े सिग्नल की भी तरह भी काम करेगा। इनफैक्ट kargil war के टाइम के क्राइसिस के टाइम पर भी यही हुआ था। kargil war में जब पाकिस्तान ने ये हिल्स को अक्वायर कर लिया था, उस टाइम पीरियड पर भारत को एयरफोर्स इंटेलिजेंस की और एयरफोर्स की कैपेबिलिटी की बहुत मदद की जरूरत पड़ रही थी। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जब एयरफोर्स ने ऑपरेशंस कंडक्ट करवाना स्टार्ट किए मई 26 1999 को, तो हमें शुरुआत में बहुत सारे रिवर्सेस मिले। हमारे मिग 29 फाइटर एयरक्राफ्ट्स कुछ कुछ खराब हो गए, कुछ कुछ में कोई रिकॉनेसेंस नहीं था, तो सारी टाइप के प्रॉब्लम्स हमने फेस किया। और उसके बाद हमें रियलाइज हुआ कि एयर कैपेबिलिटीज, एयर में सर्विलेंस एंड रिकॉग्निसेंस की कैपेबिलिटीज, ऊपर से यहाँ किसी हिल को देख पाना और बहुत ऊपर की हाइट से अटैक कर पाना, ये सब बहुत जरूरी है। और उसके बाद से हम यही सोच रहे हैं कि कैसे ना कैसे करके हम यूएस का यहाँ पर समर्थन प्राप्त कर लें। और वैसे भी इंडिया और China की मिलिट्री कैपेबिलिटीज में जो गैप है उस हिसाब से भी इंडिया को बहुत वर्क करना पड़ेगा अभी China के बराबर आने के लिए। आप देख सकते हो China ने पिछले कुछ टाइम में अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स जैसे ड्रोन्स वगैरह में बहुत सारी रिसर्च की है और साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर भी बढ़ा दिया तिब्बत के रीजन में, जहां इन्होंने बहुत सारे लैंडिंग एयरक्राफ्ट्स वगैरह क्रिएट कर लिए हैं। भारत भी बहुत सारी ऐसी कैपेबिलिटीज बना रहा है और यूएस के साथ मिलकर 2022-23 में हमने बहुत सारे ऐसे परचेसेस किए हैं जिनको हम आगे देखेंगे पूरे रिलेशनशिप को। तो यहाँ हम आज पूरा इंडिया और यूएस का शुरुआत से लेकर अभी तक का डिफेंस रिलेशनशिप को आउटलाइन करने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ आप ये भी सोच सकते हैं, इनफैक्ट जान सकते हैं कि Unacademy का जो सेंटर है वो सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन नहीं है, ऑफलाइन भी है। हम करोल बाग में भी है, मुखर्जी नगर में भी है, Prayagraj में भी है। हम आपको पूरा बेसिक से आपका पूरा फाउंडेशन बिल्डअप करवाने में हेल्प करते हैं ताकि आप एग्जाम में एक, एक अच्छी रैंक अक्वायर कर सकें। इनफैक्ट इन कोर्सेज के जो भी हमारे कोर्सेज लॉन्च्ड हैं ऑफलाइन में, फाउंडेशन में, ये आपके लिए बहुत वेल क्यूरेटेड है और इनके अलग अलग फीचर्स भी हैं। जैसे करोल बाग में इंग्लिश मीडियम का कोर्स चलता है जो जल्द ही स्टार्ट होने वाला है, तो इसके बारे में आप और इंक्वायरी भी कर सकते हो। साथ साथ यहाँ पर मुखर्जी नगर का भी कोर्स है जो हिंदी मीडियम का है और इसमें हैवी डिस्काउंट भी है और जल्दी स्टार्ट होने वाला है, तो इसके बारे में भी आप जान सकते हो। 29 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। और जो बच्चे दिल्ली नहीं आ सकते लेकिन Prayagraj में रुक सकते हैं, Prayagraj में भी आपके लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों में फाउंडेशन बैच यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। इनफैक्ट ये जल्दी अगस्त सिक्स में चालू भी हो जाएगा, तो इसके बारे में भी आप और इंक्वायर कर सकते हो। इन तीनों ही टाइप के कोर्सेज में आपको current affairs, CSAT, essay, sectional and full length दोनों प्रीलिम्स और मेंस के लिए, साथ साथ कुछ भी पूछना हो, किसी भी टाइम पर कोई बात करनी हो, डाउट क्लियर करना हो, कुछ कंफ्यूजन हो, मेंटर से जाकर डाउट सॉल्विंग सेशन ले लो, गाइडेंस ले लो, आराम से सब कुछ क्लियर हो जाएगा और वन ऑन वन इंटरेक्शन रहता है। तो ये सारे फीचर्स आपको इन सारे कोर्सेज में अवेलेबल रहेंगे। साथ ही साथ फ्री कंटेंट चाहिए तो Unacademy ऐप डाउनलोड कर लो और इन सबके लिंक्स ऐप डाउनलोड करने के भी और इंक्वायरी करने के भी तीनों कोर्सेज के आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इंडिया और यूएस का केस। देखिए ये डिफेंस रिलेशनशिप स्टार्ट हुआ था 1962 में, जब भारत के ऊपर भारी क्राइसिस मंडरा था। यूएस ने इस टाइम पर हमें ट्रांसपोर्ट, एयरक्राफ्ट, वेपन्स और ट्रेनिंग के मामले में सपोर्ट करने की कोशिश की। लेकिन फिर आ गया 1965 में इंडिया पाकिस्तान वॉर, जहां पाकिस्तान ने लॉन्च किया ऑपरेशन जिब्राल्टर हमारी कश्मीर की तरफ और गुजरात में कच्छ की तरफ। रिटर्न में हमने पाकिस्तान से पंजाब वाला फ्रंट ओपन कर दिया और उन्हें बहुत ही हैवी जवाब दिया। लेकिन क्योंकि पाकिस्तान यूएस का बहुत अच्छा दोस्त था, तो यूएस ने इस चक्कर में हमारे साथ डिफेंस पार्टनरशिप को पीछे धकेल दिया। लेकिन सेवेंटीज और एटीज में जितना यूएस और इंडिया के बीच में फ्रिक्शन रहा, जितनी भी प्रॉब्लम्स रही, उसके बावजूद 1984 में यूएस ने हमारे साथ memorandum on technology transfer pass किया, ताकि भारत का जो बड़ा सा मार्केट है, भारत जो पूरा सोवियत यूनियन पर डिपेंडेंट है, आर्म्स ट्रांसफर के लिए एटलीस्ट उसमें से कुछ मार्केट यूएस यहाँ पर कैपिटलाइज कर पाए, जिससे यूएस की इच्छा, उनकी विलिंगनेस हमारे साथ एंगेज करने की साफ-साफ नजर आ रही थी। पैसा किसको नहीं कमाना बॉस, हथियार बेच के। अब उसके बाद 1990s में आते आते आप जानते हो सोवियत यूनियन टूट जाता है और भारत, क्योंकि इनका दोस्त टूट जाता है तो भारत अकेला रह जाता है। अब भारत को चाहिए थे उस टाइम पर दोस्त, और यूएस की भी हालत खराब क्योंकि इंडो पैसिफिक में चाइना अब धीरे धीरे अपना राइज करता जा रहा है। तो इनके एक जनरल थे जो यूएस के इंडो पैसिफिक कमांड के हेड थे, जनरल क्लॉड किकलाइटर, ये 1991 में प्रपोजल्स देते हैं। ये प्रपोज करते हैं कि भारत और यूएस को डिफेंस में कोऑपरेट करना चाहिए, चाहे लैंड हो, सी हो, एयर हो। तो बढ़िया यहाँ पर कोऑपरेशन की बात स्टार्ट हो जाती है। इनफैक्ट उसके बाद भारत को यूएसए को यकीन दिलाना था कि नहीं माई बाप, हम इंडियन ओशन रीजन में चाइना को या किसी और प्लेयर को जगह नहीं देंगे, हम आपके साथ कोऑपरेट करना चाहते हैं। इसीलिए 1992 में मालाबार एक्सरसाइज यहाँ इंडियन ओशन रीजन के इस हिस्से में स्टार्ट होती है। आज मालाबार एक्सरसाइज में जापान और ऑस्ट्रेलिया भी हमारे साथ इंक्लूडेड है। तो ये आप देख सकते हो। इसके पहले एक स्टीयरिंग कमेटी भी अनाउंस होती है। बाद में 1995 तक आते आते हम लोग आपस में डिफेंस पॉलिसी ग्रुप बना लेते हैं। इस ग्रुप को ऑब्जेक्टिव ये था कि साथ मिलकर बैठना है, मीटिंग करनी है और डिफेंस कोऑपरेशन करना है। हालांकि 1998 में हमने जो न्यूक्लियर टेस्ट किए, पोखरण 2 टेस्ट, उसके बाद ये थोड़ा सा कुछ टाइम के लिए अबंडन हो गया था। तो इस टाइम पीरियड पर देखो 1995 से 2002 तक कुछ नहीं हो पा रहा। लेकिन फिर यहाँ पर 1998 के जब हमने टेस्ट किए, फिर करगिल हुआ, फिर यहाँ यूएस और इंडिया के बीच में थोड़ी बहुत आइस ब्रेक होने लगती है। वहां के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट स्ट्रॉब टैलबॉट और हमारे यहाँ से फॉरेन मिनिस्टर जसवंत सिंह आपस में बात स्टार्ट कर देते हैं, बातचीत शुरू हो जाती है और फिर हम यहाँ पर कोऑपरेट करने लग जाते हैं, डीपीजी रिवाइव हो जाता है और हम 2002 में general security of military information agreement sign कर लेते हैं, जिसमें दोनों एक दूसरे से जनरल मिलिट्री इंफॉर्मेशन को यहाँ पर शेयर करेंगे। उसके बाद कुछ साल और बीतते हैं और दोनों दोनों सोचते हैं कि हम स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप या रणनीतिक सहभागिता कर लेते हैं, स्ट्रेटेजिक मैटर्स में एक दूसरे के साथ पार्टनरशिप अच्छे से कर लेते हैं। फिर उसके बाद आप जानते ही हो कि नया फ्रेमवर्क आएगा यूएस इंडिया डिफेंस रिलेशनशिप का, और इसके अंदर दोनों कंट्रीज सिविल न्यूक्लियर डील यहां पर साइन कर लेंगे कि चलो जी न्यूक्लियर डील में भी कहीं ना कहीं आइस ब्रेक कर लेते हैं। यूपीए वन का जो एरा आता है और उसके बाद शुरुआत का यूपीए का टू एरा, ये थोड़े से घबराए हुए लोग रहते हैं, ये ज्यादा फॉरेन पॉलिसी में और यूएस के साथ एंगेज करने में उतना ज्यादा आगे स्टेप्स नहीं ले पाते। लेकिन फिर 2012 में आता है defence trade and technology initiative DTII, जिसके चलते यूएस भारत की पुरानी कंप्लेंट रिजॉल्व करने की कोशिश करता है। भारत की पुरानी कंप्लेंट क्या होती है कि यूएस हमें आर्म्स बेचना चाहता है और हम खरीदना चाहते हैं, लेकिन यूएस कभी इनकी टेक्नोलॉजी हमें ट्रांसफर नहीं करता ताकि हम हमेशा एक बायर रहें, खरीदार रहें। और जब डीटीटीआई साइन होता है तब इंडिया को लगने लगता है कि चलो जी अब तो हमारी चांदी हो गई, अब यूएस हमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफर भी करेगा। हालांकि इसके बाद हम ये रियलाइज करते हैं कि ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स इसके बावजूद रिजॉल्व नहीं होते।
जो भी ब्यूरोक्रेट्स हैं टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में, उसके बावजूद भी रोड ब्लॉक क्रिएट करते रहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ से एक स्टार्टिंग होती हुई दिखाई देती है। फिर एशिया एंड पैसिफिक पर भी कुछ बात होती है 2015 में, जब इनके प्रेसिडेंट बराक ओबामा हमारे यहाँ आते हैं और हम इन्हें ट्वेंटी सिक्स्थ, अ, जनवरी के रिपब्लिक डे के सेलिब्रेशंस में चीफ गेस्ट की तरह बुलाते हैं। इनफैक्ट जब बराक ओबामा यहाँ आए थे ना, तो बराक ओबामा को ताजमहल विजिट करना था और हमने इनको कह दिया था, हमारी सिक्योरिटी ने, कि आप यहाँ पर अपने जो व्हीकल्स हैं हेवीली गार्डेड, उनके साथ ताजमहल विजिट नहीं कर सकते। तो इनकी टीम ने बोल दिया था कि भैया हमें विजिट नहीं करना, हटाओ ताजमहल को हमारी आइटनरी से। तो इस लेवल तक की बातें चली थी। हालांकि ये बहुत अच्छी मीट थी, एक आइस ब्रेक हुई और उसके बाद यूएस ने 2016 में अगले ही साल इंडिया को मेजर डिफेंस पार्टनर की तरह भी अनाउंस कर दिया। और फिर जो पुराने सिक्योरिटी अग्रीमेंट्स बचे थे गिज्मोआ के अलावा, चाहे वो लेमोआ हो, कॉमकासा हो, बेका हो, बाद में ये इंडिया ने फाइनली यूएस को ट्रस्ट करके यहाँ पर सॉल्व किए, साइन किए, जो यूएस बहुत टाइम से पिछले 10-15 साल से डिमांड कर रहा था। तो हमने logistics exchange memorandum of agreement sign कर दिया लॉजिस्टिक्स शेयर करने के लिए, यूएस को एयरपोर्ट, शिप्स और इन सब का एक्सेस प्रोवाइड करने के लिए। Communications compatibility and security agreement COMCASA sign कर दिया कि ठीक है दोनों की कम्युनिकेशंस में कंपैटिबिलिटी हो ताकि आपस में ऐसी कम्युनिकेशन शेयर कर सके। ऐसे ही basics exchange and cooperation agreement 2020 में साइन हो गया। इनफैक्ट बेका तभी साइन हुआ था जब गलवान के क्लैशेस हो रहे थे, क्योंकि हम China को अच्छे से जवाब देना चाहते थे कि भाई साहब अगर तुम ऐसा कुछ करोगे तो हमारे पास भी यूएस का सपोर्ट है, हम कोई खाली नहीं बैठे हैं, वी आर नॉट ऑर्फन्स, हमारे पास भी प्रॉपर सपोर्ट है। तो इसके लिए हमने ये साइन किया। और बाद में आप देखो इंडिया को 2018 में strategic trade authorisation tier 1 का स्टेटस मिला। इससे यूएस इंडिया को दोबारा हमा-, हमारे कंसर्न्स को कम, प्लेकेट करना चाहता था। हम जो हमेशा से बायर होने के कंसर्न्स उठाते थे कि हम सिर्फ बायर है, तुम्हारे पार्टनर नहीं है, यहाँ S T A one status देकर यूएस ने ये कहा कि ठीक है भाई साहब डी टी I I काम नहीं किया, लेकिन S T A one status के थ्रू आपको टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हम जरूर प्रोवाइड करेंगे, तो बुरा मान, बुरा ना मानो, कुछ सब कुछ हो जाएगा। फिर 2+2 डायलॉग यहाँ पर सॉल्व होता है 2018 से। 2+2 डायलॉग में फॉरेन मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर दोनों जगहों के साथ में आकर बैठ के बातचीत करते हैं और फॉरेन और डिफेंस जब साथ में मिल जाते हैं तो मुद्दे स्ट्रेटेजिक इश्यूज के ही डिस्कस होंगे। यहाँ 2018 की जो पहली 2+2 डायलॉग हुई थी, यहाँ पर हमारी तरफ से निर्मला सीतारमन और Sushma Swaraj as defence and foreign minister और उनकी तरफ से माइक पॉम्पियो फॉरेन मिनिस्टर और जेम्स मैटिस डिफेंस मिनिस्टर दोनों ही वहां से आए थे और हमारे यहाँ से ये और इन चारों ने बैठ के डिस्कशंस किए थे और तब से 2+2 भी रेगुलरली हम दोनों के बीच में कंडक्ट की जाती है। उसके बाद एक ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप भी आया 2021 में और 2022 में फिर उसके बाद इंडिया को, इंडिया ने अनाउंस कर दिया कि ये यूएस का एक एसोसिएट पार्टनर बन चुका है।
और फाइनली डिफेंस पार्टनरशिप हम और ज्यादा आगे बढ़ाते जा रहे हैं। तो आप देखो इस लेवल तक की चीजें हुई है। इनफैक्ट अगर आप एक्सरसाइजेस देखो तो बहुत सारी डिफेंस एक्सरसाइजेस ये सारी ही इंडिया और यूएस के बीच में यहाँ पे कंडक्ट की जाती है। जैसे मालाबार हमने डिस्कस किया, मिलान एक्सरसाइजेस जो इंडिया कंडक्ट करता है जिसमें बहुत सारी कंट्रीज आती है इंडियन ओशन रीजन में, उसमें यूएस भी पार्टिसिपेट करता है 2002 से। एक्सरसाइज रेड फ्लैग है, रिम्पैक है पैसिफिक रीजन से रिलेटेड, सी ड्रैगन है, रेड फ्लैग है, कटलस है, पिच ब्लैक है। इनकी कौन कौन सी सर्विसेज है ये भी मैंने आपके लिए यहाँ पर बता रखी है ताकि ये सारी इंफॉर्मेशन आपको आराम से पता चले। और साथ साथ ये ग्राफ है ये बताता है कि कैसे इंडिया और यूएस के डिफेंस पार्टनरशिप कॉन्स्टेंटली राइज कर रहे हैं। यूएस का मिलिट्री एक्सपेंडिचर और इंडिया का मिलिट्री एक्सपेंडिचर कॉन्स्टेंटली एक राइजिंग ग्राफ पर है और दोनों की पार्टनरशिप भी आपस में राइज कर रही है। हालाँकि बीच बीच में कुछ इश्यूज यहाँ पर क्रिएट होते हैं। कुछ माइलस्टोन्स यहाँ पर बताए गए हैं अगेन जो आपको मैंने वैसे ही समझाया, जैसे स्ट्रॉ स्टॉप टेलबॉट के बारे में मैंने आपको समझाया, वो यहाँ पर बताया गया है। बट एटलीस्ट हम इतना समझ सकते हैं कि सिग्निफिकेंट कुछ पार्टनरशिप हो रही है और कुछ अच्छा हो रहा है। इसी की टाइमलाइन शॉर्ट में आपके लिए दोबारा टेबल के फॉर्म में बताई गई है। और रिसेंटली जो मेजर डिफेंस ट्रांसफर्स हुए हैं ये बहुत जरूरी है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अभी हमने कहा कि यहाँ पर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर प्रॉपरली नहीं होती, अब यूएस इस पर काम कर रहा है। जैसे 2023 में यूएस ने हमें जेट इंजन प्रोडक्शन जीईएफ 414 की टेक्नोलॉजी देने का प्रॉमिस किया 80% टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ। ये इंजन हमें बेचेंगे लेकिन 80% टेक्नोलॉजी भी इसकी हमें ट्रांसफर कर देंगे ताकि ये इंजन हम आगे जाकर फ्यूचर में खुद बना सके, जो कि बहुत अच्छी बात है। ऐसे ही आप देखो Indus X defence acceleration system को लॉन्च किया था ताकि दोनों के डिफेंस इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन जो है उनको आगे और बढ़ा सके और इनके कॉम्प्लेक्सेस को साथ में लिंक करके इंडिया में भी डिफेंस स्टार्टअप्स को प्रमोट कर सके। तो ये बहुत अच्छी बात है। और साथ साथ 2023 में मास्टर शिप रिपेयर अग्रीमेंट भी हमने साइन कर दिया था, जिसके अंदर हम शिप्स को रिपेयर करेंगे और लार्सन एंड टार्बो यहाँ पर शिप्स को रिपेयर करने में मदद करेगा यूएस की नेवी शिप्स को इंडिया में। तो ये इंडिया के लिए अचीवमेंट हो सकता है कि इंडिया की डिफेंस कैपेबिलिटी बढ़ाने में यूएस कहीं ना कहीं हेल्प कर रहा है। बट अभी इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे P eight I maritime reconnaissance aircraft, ये बहुत ज्यादा न्यूज में चल रहा था कि इसको अक्वायर किया है। साथ साथ अपाचे हेलीकॉप्टर्स की बात है, सी वन थर्टी ट्रांसपोर्ट, हर टाइप का हेलीकॉप्टर, चाहे अटैक हो चाहे ट्रांसपोर्ट हो, हर तरीके के यहाँ पर इक्विपमेंट की बात हो रही है, तो अच्छी बात है। और ये सब इंपॉर्टेंट है क्योंकि चाइना अपनी जो पॉलिसीज है साउथ चाइना सी में, जैसे नाइन डैश पॉलिसी जिससे फिलीपींस, इंडोनेशिया, वियतनाम सब परेशान होते हैं, उसको कॉन्स्टेंटली कंडक्ट कर रहा है। तो इंडिया की पार्टनरशिप बढ़ेगी तो उससे इंडो पैसिफिक में यूएस के लिए ही अच्छा रहेगा, ये बहुत अच्छी बात है।
इसके लिए ही हमने क्वाड भी आपस में लॉन्च किया है। हालांकि जब से ऑकस लॉन्च हुआ उसके बाद से क्वाड की थोड़ी सी एज खत्म हो गई है, लेकिन उसके बावजूद आप देखो इंडिया की रिक्वायरमेंट्स है जिसके हिसाब से इंडिया को यूएस के साथ कोऑपरेट करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर early warning and control systems ये इंपॉर्टेंट है, airborne early warning systems India के लिए डेवलप करना ताकि करगिल जैसा दोबारा कुछ ना हो पाए। ऐसे ही मॉडर्न फाइटर एयरक्राफ्ट बहुत ज़्यादा जरूरी है, ड्रोन्स एंड यूवीज इंडिया के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि ड्रोन से सर्विलेंस भी हो सकता है, अटैक भी हो सकता है, सारी चीज़ें हो सकती है। इनफैक्ट कुछ टाइम पहले इंडिया ने एक ऑपरेशन कंडक्ट किया था जम्मू कश्मीर के पार्ट में और ये ड्रोन से कंडक्ट किया गया था बेसिकली। तो ड्रोन्स बहुत ज़रूरी है, ऑल्दो चैलेंजेस भी है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का चैलेंज है ही सही, लेकिन इसके साथ साथ जो यूएस की एक्सपोर्ट रेगुलेशंस है वो हमेशा से एक प्रॉब्लम क्रिएट करके रखते हैं, जिसकी वजह से इंडिया प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं कर पाता यूएस की चीज़ों को। टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की रिस्ट्रिक्शंस हैं जो अब यूएस हटा रहे हैं, लेकिन बीच बीच में इंडिया यूएस में खालिस्तान जैसा मुद्दा, रशिया जैसा मुद्दा कि इंडिया रशिया के साथ कैसे एंगेज कर रहा है, वो सारी चीज़ें। टेक्नोलॉजी ट्रांसफर इनफैक्ट आप देखो पूरे डिफेंस कॉपरेशन में हार्डली पंद्रह परसेंट की ही वैल्यू प्रोवाइड करवा पाता है compare to military exercises, joint exercises and arms purchases. तो ये एक प्रॉब्लम वाला एरिया है जिसको और ज्यादा हमें सॉल्व करने की जरूरत है। बाकी आप क्या सोचते हो इस टॉपिक के बारे में, कैसे हम डिफेंस कोऑपरेशन और अच्छा कर सकते हैं, कैसे इंडिया यूएस रशिया चाइना सबको बैलेंस करके स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी अपनी मेंटेन करके रख सकता है, और क्या हम एग्जैक्टली और चीजें कर सकते हैं जिससे इंडिया में डिफेंस इंडस्ट्रियल स्टार्टअप कॉम्प्लेक्स और ज्यादा डेवलप हो। बताइएगा पीपल, और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you so much, stay connected.